Q4. 8051 Micro Controller में TXD Line द्वारा बाइट के डेटा को अस्थानांत्रित करने के लिए डेटा को कहां रखा जाना चाहिए? Option A. P0, P1, P2 या P3 के किसी भी पोर्ट पर, Option B. SCON रजिस्टर पर, Option C. Accumulator पर, Option D. SBUF रजिस्टर पर इसका एंसर है Option D. SBUF रजिस्टर पर